प्यारे विद्यार्थियों, नमस्कार। आशा करता हूँ कि आप सभी स्वस्थ होंगे और आज का अध्याय पढ़ने के लिए उत्साहित होंगे। आज हम पढ़ेंगे सातवीं कक्षा के विज्ञान का दसवां अध्याय, जीवों में श्वसन। अध्याय को प्रारंभ करने से पहले मैं आपसे कुछ प्रश्न पूछूँगा। आप इन प्रश्नों के उत्तर देने की कोशिश कीजिए। सबसे पहला प्रश्न, सभी जीव किससे बने होते हैं, यानी कि किस प्रकार बने होते हैं? तो इसका उत्तर सही है, कोशिकाओं से बने होते हैं। अगला प्रश्न, क्या आप सजीवों के कुछ गुण बता सकते हैं? सही जवाब, सजीव चल फिर सकते हैं, वृद्धि करते हैं, सांस लेते हैं इत्यादि। तो बच्चों, अभी आपने बताया कि सजीव सांस लेते हैं, तो प्रश्न यह है कि सजीव सांस क्यों लेते हैं? और आपने यह भी अनुभव किया होगा कि जब आप भागते हैं तो आपकी सांस तेजी से चलती है, ऐसा क्यों होता है? बच्चों, सांस लेना श्वसन प्रक्रम का एक चरण है। आज के अध्याय में हम इन प्रश्नों का उत्तर जानने की कोशिश करेंगे। आज हम पढ़ेंगे, हम श्वसन क्यों करते हैं, श्वसन क्या है, हम श्वास कैसे लेते हैं, अन्य जंतुओं में श्वसन। सबसे पहले हम श्वसन क्यों करते हैं? सभी जीव सूक्ष्म इकाइयों से बने होते हैं जिन्हें कोशिकाएं कहते हैं। कोशिका जीव की सबसे छोटी संरचनात्मक और क्रियात्मक इकाई होती है। जीव की प्रत्येक कोशिका पोषण, परिवहन, उत्सर्जन और जनन जैसे कुछ कार्यों को संपादित करने में कुछ न कुछ भूमिका निभाती है। इन कार्यों को करने के लिए कोशिका को ऊर्जा की आवश्यकता होती है। यहाँ तक कि हमें खाना खाते, सोते अथवा पढ़ते समय भी ऊर्जा की आवश्यकता होती है। लेकिन बच्चों, यह ऊर्जा कहाँ से आती है? भोजन में संचित ऊर्जा श्वसन के समय निर्मुक्त होती है, इसलिए सभी जीवों को भोजन से ऊर्जा प्राप्त करने के लिए श्वसन की आवश्यकता होती है। श्वसन के प्रक्रम में हम सांस द्वारा वायु को शरीर के अंदर ले जाते हैं। हम जानते ही हैं कि वायु में ऑक्सीजन होती है। कोशिकाओं में यह ऑक्सीजन भोजन के विखंडन में सहायता करती है। कोशिका में भोजन के विखंडन के प्रक्रम में ऊर्जा मुक्त होती है। इसे कोशिकीय श्वसन कहते हैं। कोशिका के अंदर भोजन या फिर ग्लूकोज ऑक्सीजन का उपयोग करके कार्बन डाइऑक्साइड और जल में विखंडित हो जाता है।
जब ग्लूकोज का विखंडन ऑक्सीजन के उपयोग द्वारा होता है तो यह वायवीय श्वसन कहलाता है। ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में भी भोजन विखंडित हो सकता है। यह प्रक्रम अवायवीय श्वसन कहलाता है। यीस्ट जैसे जीव वायु की अनुपस्थिति में भी जीवित रह सकते हैं। ऐसे जीव अवायवीय श्वसन करते हैं। इनमें ग्लूकोज अल्कोहल और कार्बन डाइऑक्साइड में विखंडित हो जाता है, जैसा कि समीकरण में दिखाया ही गया है। ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में अल्कोहल और कार्बन डाइऑक्साइड आप देख पा रहे हैं बन रहा है। हमारी पेशी कोशिकाएं भी अवायवीय श्वसन कर सकती हैं, पर थोड़े समय के लिए ही। यह प्रक्रम तब होता है जब अस्थायी रूप से ऑक्सीजन कम हो। बहुत देर तक व्यायाम करने, तेजी से दौड़ने, कई घंटे तक टहलने और साइकिल चलाने या फिर किसी भारी वजन को उठाने जैसे अनेक कार्यों के लिए अधिक ऊर्जा की आवश्यकता होती है। लेकिन ऊर्जा उत्पन्न करने के लिए हमारे शरीर को ऑक्सीजन की आपूर्ति सीमित होती है। ऐसी स्थितियों में पेशी कोशिकाएं अवायवीय श्वसन द्वारा ऊर्जा की अतिरिक्त मांग को पूरा करती है। अतिरिक्त व्यायाम करने पर आपकी पेशियों में ऐंठन क्यों होती है? ऐंठन तब होती है जब पेशियां अवायवीय रूप से श्वसन करती हैं। इस प्रक्रम में ग्लूकोज के आंशिक विखंडन से लैक्टिक अम्ल और कार्बन डाइऑक्साइड बनते हैं। लैक्टिक अम्ल का संचयन पेशियों में ऐंठन उत्पन्न करता है। गर्म पानी से स्नान करने अथवा शरीर की मालिश करवाने पर हमें ऐंठन से आराम मिलता है। इससे रक्त का संचरण बढ़ जाता है और पेशी कोशिकाओं को ऑक्सीजन की आपूर्ति बढ़ जाती है, जिसके साथ लैक्टिक अम्ल का कार्बन डाइऑक्साइड और जल में पूर्ण विखंडन हो जाता है। अब हम जानकारी प्राप्त करेंगे श्वसन के बारे में। आइए एक क्रियाकलाप करते हैं। अपने नथनों और मुख को कसकर बंद कर लीजिए और घड़ी की ओर देखिए। आप कितनी देर तक इन दोनों को बंद करके रख सकते हैं। कुछ समय बाद आपको क्या अनुभव हुआ? तो आप जान ही गए होंगे कि आप बिना सांस लिए अधिक देर तक नहीं रह सकते। बच्चों, श्वसन या सांस लेने का अर्थ है ऑक्सीजन से समृद्ध वायु को अंदर खींचना या ग्रहण करना और कार्बन डाइऑक्साइड से समृद्ध वायु को बाहर निकालना। ऑक्सीजन से समृद्ध वायु को शरीर के अंदर लेना अंतःश्वसन और कार्बन डाइऑक्साइड से समृद्ध वायु को बाहर निकालना उच्छ्वसन कहलाता है। कोई व्यक्ति एक मिनट में जितनी बार श्वसन करता है वह उसकी श्वसन दर कहलाती है। एक श्वास का अर्थ है एक अंतःश्वसन और एक उच्छ्वसन। आप भी अपने श्वसन की दर की गणना कर सकते हैं। आप इसके लिए विश्राम अवस्था में आ जाइए, यानी कि आराम से बैठ जाइए और गिनती कीजिए कि कितनी बार सांस अंदर ली और बाहर छोड़ी।
इसके बाद आप थोड़ी सी दौड़ लगा लीजिए और तुरंत बाद में विश्राम अवस्था में आकर गणना कीजिए। आप अपने मित्रों से भी तुलना कर सकते हैं। कोई वयस्क व्यक्ति विश्राम अवस्था में एक मिनट में औसतन 15 से 18 बार सांस अंदर लेता और बाहर करता है। व्यायाम या कसरत करने पर यह दर 25 बार प्रति मिनट हो सकती है। जब आप व्यायाम करते हैं तो अधिक ऊर्जा की आवश्यकता होती है। अधिक ऑक्सीजन की आवश्यकता इसलिए होती है क्योंकि हम व्यायाम करते हैं और तेज़ी से कार्य करते हैं। इसके लिए हम तेज़ी से और गहरी साँसें लेते हैं। परिणाम स्वरूप हमारी कोशिकाओं को अधिक ऑक्सीजन मिलती है। यह भोजन के विखंडन की दर को बढ़ा देती है, जिससे अधिक ऊर्जा निर्मुक्त हो जाती है। आओ अब हम श्वसन प्रक्रम की विधि को जान लेते हैं। सामान्यतः हम अपने नासा द्वार से वायु अंदर लेते हैं। जब हम वायु को अंतःश्वसन द्वारा अंदर लेते हैं तो यह हमारे नथुनों से नासा गुहा में चली जाती है। नासा गुहा से वायु श्वास नली से होकर हमारे फेफड़ों में जाती है। फेफड़े वक्ष गुहा में स्थित होते हैं। वक्ष गुहा पार्श्व में पसलियों से घिरी रहती है। एक बड़ी पेशीय परत जो डायफ्राम कहलाती है, वक्ष गुहा को आधार प्रदान करती है। श्वसन में डायफ्राम और पसलियों के बने पिंजर की गति सम्मिलित होती है। अंतःश्वसन के समय पसलियां ऊपर और बाहर की ओर गति करती हैं और डायफ्राम नीचे की ओर गति करता है। यह गति हमारी वक्ष गुहा के आयतन को बढ़ा देती है और वायु फेफड़ों में आ जाती है। फेफड़े वायु से भर जाते हैं। उच्छ्वसन के समय पसलियां नीचे की ओर और अंदर की ओर आ जाती हैं, जबकि डायफ्राम ऊपर की ओर अपनी पूर्व स्थिति में आ जाता है। इससे वक्ष गुहा का आयतन कम हो जाता है। इस कारण बच्चों, वायु फेफड़ों से बाहर धकेल दी जाती है। हम इन गतियों का अनुभव अपने शरीर में आसानी से कर सकते हैं। श्वसन प्रक्रम की विधि को समझने के लिए हम एक क्रियाकलाप करेंगे। आइए इस क्रियाकलाप को करते हैं। बच्चों, इस क्रियाकलाप के लिए हमें कुछ ज़रूरी सामान चाहिए। वह है प्लास्टिक या रबड़ की एक पतली शीट, प्लास्टिक के चौड़े मुंह वाली बोतल, दो गुब्बारे, वाई आकार की कांच या प्लास्टिक की नली। अब बोतल के ढक्कन में कुछ ऐसे छिद्र करो, नली के शाखित सिरे पर दो गुब्बारे बिना फूले हुए लगा दीजिए। अब नली को दिखाए अनुसार बोतल में लगा दीजिए। अब बोतल का ढक्कन लगा दीजिए और उसे सील बंद कर दीजिए ताकि यह वायुरुद्ध हो जाए। बोतल के खुले पेंदे पर रबड़ या प्लास्टिक की एक पतली शीट तान कर किसी रबर बैंड की सहायता से बांध दीजिए।
फेफड़ों में होने वाले प्रसार को समझने के लिए रबड़ की परत को पकड़कर आधार से नीचे की ओर खींचिए और गुब्बारों को देखिए। इसके बाद रबड़ की परत को ऊपर की ओर धकेलिए और गुब्बारों को देखिए। क्या आपको गुब्बारों में कोई परिवर्तन दिखाई दे रहा है? हम देखते हैं कि जब हम रबड़ की परत को नीचे की ओर खींचते हैं तो गुब्बारे फूल जाते हैं और फिर जब हम रबड़ की परत को ऊपर की ओर धकेलते हैं तो गुब्बारों में से हवा निकल जाती है। इसका अर्थ जब रबड़ की तह को नीचे की ओर खींचा जाता है तो प्लास्टिक की बोतल का आयतन बढ़ जाता है और दाब वायुमंडलीय दाब से कम हो जाता है, यानी कि बोतल के भीतर का दाब बाहर के दाब से कम हो जाता है। इसके साथ यह होगा कि वायुमंडलीय हवा वायु नली से होकर गुब्बारों को फुला देगी। जब रबड़ की परत को ऊपर की ओर धकेला जाता है तो प्लास्टिक की बोतल का आयतन कम हो जाता है और अंदर दाब बढ़ जाता है, इसलिए हवा बाहर चली जाती है और गुब्बारों में से हवा निकल जाती है। इस प्रक्रम में गुब्बारे हमारे फेफड़ों और रबड़ की शीट डायफ्राम को प्रदर्शित करती है। इसी प्रकार का कुछ प्रक्रम हमारे श्वसन तंत्र में भी होता है और यह सिद्ध करता है कि वायु का अंदर आना और बाहर जाना ही डायफ्राम के सिकुड़ने और फैलने में जिम्मेदार होता है। अब आइए समझ लेते हैं अन्य जंतुओं में श्वसन किस प्रकार होता है। हाथी, शेर, गाय, बकरी, मेंढक, छिपकली, सर्प और पक्षियों आदि जंतुओं की वक्ष गुहाओं में मनुष्य की भांति फेफड़े होते हैं, परंतु अन्य कुछ जीव ऐसे भी हैं जिनमें ऐसा नहीं होता। आइए कुछ जीवों के बारे में जान लेते हैं कि उनमें श्वसन कैसे होता है। सबसे पहले आइए उदाहरण लेते हैं कॉकरोच का। कॉकरोच के शरीर के पार्श्व भाग में छोटे-छोटे छिद्र होते हैं। अन्य कीटों के शरीर में भी इसी प्रकार के छिद्र होते हैं। ये छिद्र श्वास रंध्र कहलाते हैं। कीटों में गैसों के विनिमय यानी कि आदान प्रदान के लिए वायु नालियों का जाल बिछा होता है, जो श्वास प्रणाल या वातक कहलाते हैं। ऑक्सीजन समृद्ध वायु श्वास रंध्रों से श्वास नालों में जाकर शरीर के ऊतकों में विस्तृत होती है और शरीर की प्रत्येक कोशिका में पहुंचती है। इसी प्रकार कोशिकाओं से कार्बन डाइऑक्साइड श्वास नालों में आ जाती है और श्वास रंध्रों से बाहर निकल जाती है। आइए अब हम जानकारी प्राप्त करें केंचुए के बारे में। केंचुए में श्वसन किस प्रकार होता है? केंचुआ अपनी त्वचा से श्वसन करता है। केंचुए की त्वचा स्पर्श करने पर आर्द्र और श्लेष्मीय प्रतीत होती है।
इसमें से गैसों का आवागमन आसानी से हो जाता है। आइए अब जानकारी प्राप्त करते हैं। जल में रहने वाला जीव जिसके बारे में आप सभी जानते हैं, मछली है। मछलियों में क्लोम या गिल पाए जाते हैं। क्लोम जल में घुली ऑक्सीजन का उपयोग करने में उसकी सहायता करते हैं। क्लोम त्वचा की बाहर की ओर निकले होते हैं। आप सोच रहे होंगे कि क्लोम किस प्रकार श्वसन में सहायता करते हैं। क्लोम में रक्तवाहिनियों की संख्या अधिक होती है, जो गैस विनिमय यानी कि आदान प्रदान में सहायता करती है। आइए एक और जीव के बारे में भी जान लेते हैं, जो कि है मेंढक। यद्यपि मेंढक में फेफड़े होते हैं, वे अपनी त्वचा से भी श्वसन कर सकते हैं, यानी कि मेंढक त्वचा से और फेफड़ों से दोनों से श्वसन कर सकता है। इसके बाद आओ जानकारी ले लेते हैं पादपों में श्वसन के बारे में। अन्य जीवों की भांति पादप भी जीवित रहने के लिए श्वसन करते हैं। ये वायु से ऑक्सीजन अंदर ले लेते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड को निर्मुक्त करते हैं। इनकी कोशिकाओं में भी ऑक्सीजन का उपयोग अन्य जीवों की भांति ही ग्लूकोज के कार्बन डाइऑक्साइड और जल में विखंडन करने के लिए किया जाता है। पादप में प्रत्येक अंग वायु से स्वतंत्र रूप से ऑक्सीजन ग्रहण करके कार्बन डाइऑक्साइड को निर्मुक्त कर सकता है। पादप की पत्तियों में ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड के विनिमय के लिए सूक्ष्म छिद्र होते हैं, जो कि रंध्र कहलाते हैं। पादपों की अन्य सभी कोशिकाओं की भांति ही मूल कोशिकाएं, यानी कि जो कोशिकाएं जड़ों में उपस्थित होती हैं, को भी ऊर्जा उत्पन्न करने के लिए ऑक्सीजन की आवश्यकता होती है। मूल मृदा के कणों के बीच खाली स्थान में उपस्थित वायु से ऑक्सीजन प्राप्त कर सकते हैं। इस प्रकार बच्चों, सभी जीवों के लिए जीवित रहने के लिए आवश्यक ऊर्जा को प्राप्त करने के लिए श्वसन करने की आवश्यकता होती है। आइए अब तक जो हमने पढ़ा है उसकी दोहराई भी कर लेते हैं। सबसे पहले, श्वसन सभी जीवों के जीवित रहने के लिए अनिवार्य है। यह जीव द्वारा लिए गए भोजन से ऊर्जा को निर्मुक्त करता है। ऑक्सीजन की उपस्थिति में होने वाले श्वसन के प्रक्रम को वायवीय श्वसन कहा जाता है। यदि श्वसन ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में होता है तो इसे अवायवीय श्वसन कहते हैं। शारीरिक सक्रियता के बढ़ने के साथ श्वसन दर बढ़ जाती है। गाय, भैंस, कुत्ते और बिल्ली जैसे जीवों में श्वसन अंग और श्वसन प्रक्रम मानव के समान ही होते हैं। केंचुओं में गैसों का आदान प्रदान उसकी आर्द्र त्वचा के माध्यम से होता है। मछलियों में यह क्लोम से और कीटों में श्वास प्रणाल से होता है। इसके पश्चात मैं आपसे कुछ प्रश्न पूछूँगा और आशा करता हूँ कि आप उन प्रश्नों के उत्तर दे पाएंगे। सबसे पहले रिक्त स्थान भर लेते हैं। कॉकरोच के शरीर में वायु इसके द्वारा प्रवेश करती है, तो सही जवाब है श्वास रंध्र के द्वारा।
अगला रिक्त स्थान, पत्तियों की सतह पर सूक्ष्म छिद्रों को यह कहा जाता है। सही जवाब है रंध्र। अगला प्रश्न जिसमें आपको विकल्प भी दिए गए हैं इस प्रकार है, कॉकरोच या तिलचट्टे के शरीर में वायु प्रवेश करती है। पहला विकल्प फेफड़ों द्वारा, दूसरा क्लोमों द्वारा, तीसरा विकल्प श्वास रंध्रों द्वारा, चौथा विकल्प त्वचा द्वारा। कौन सा उत्तर सही है? तो सही उत्तर है श्वास रंध्रों द्वारा। अगला प्रश्न, किसी सामान्य वयस्क व्यक्ति की विश्राम अवस्था में औसत श्वसन की दर कितनी होती है? सही जवाब है 15 से 18 प्रति मिनट। अगला जो प्रश्न है उसमें आपको कथन दिए गए हैं, आपको यह बताना है कि ये कथन सत्य हैं या असत्य हैं। पहला कथन, अधिक व्यायाम करने से श्वसन दर तेज हो जाती है। तो यह सत्य है या असत्य? यह सत्य है। अगला कथन, मेंढक केवल त्वचा द्वारा श्वसन कर सकते हैं। तो यह कथन असत्य है क्योंकि मेंढक फेफड़ों द्वारा और त्वचा द्वारा दोनों से श्वसन कर सकते हैं। इसके बाद अब हम मिलान करेंगे। यहाँ पर कॉलम ए और कॉलम बी दिए गए हैं। कॉलम ए में जीव दिए गए हैं और कॉलम बी में उनके श्वसन का माध्यम या अंग दिए गए हैं। कॉलम ए में लिखे गए हैं तिलचट्टा, केंचुआ, मछली, मनुष्य और कॉलम बी में लिखे गए हैं फेफड़े, क्लोम, श्वास प्रणाल, त्वचा। आइए इनका मिलान करते हैं। तिलचट्टा, तिलचट्टा श्वसन करता है श्वास प्रणाल द्वारा। केंचुआ, केचुआ त्वचा द्वारा। मछली क्लोम द्वारा। मनुष्य फेफड़ों द्वारा। अत्यधिक व्यायाम करते समय हमारी टांगों में जिस पदार्थ के संचयन के कारण ऐंठन होती है वह है पहला विकल्प कार्बन डाइऑक्साइड, दूसरा विकल्प लैक्टिक अम्ल, तीसरा विकल्प अल्कोहल और चौथा विकल्प जल। सही उत्तर है लैक्टिक अम्ल। अब आखिरी, इसमें एक समीकरण दिया गया है जिसे आपको पूरा करना है। यहाँ दिया गया है ग्लूकोज पेशी में ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में, यहाँ पर आपको दो रिक्त स्थान दिए गए हैं, उनमें बताइए क्या आएगा। तो उत्तर है लैक्टिक अम्ल और ऊर्जा। इसी के साथ हमारा अध्याय यहाँ समाप्त होता है। आशा करता हूँ कि आपने अध्याय को अच्छे से समझा होगा। अब अपनी पाठ्यपुस्तक में से फिर से इस अध्याय को पढ़िए और अभ्यास में दिए गए प्रश्नों को हल करने की कोशिश कीजिए। बच्चों, पढ़ते रहिए, बढ़ते रहिए, सुरक्षित रहिए। धन्यवाद।